सड़क दुर्गटना के विरोध में ग्रामीडों ने कच्रा लदा वाहनों को रोक कर किया विरोध प्रदर्शन जिन्ड़गी व मौत से जूज रहा है घायल युवक आनन्त युवक के इलाज का संपूर्ण खर्च उठाने की मांग की इस दरान अगरपरशत के खिलाब कई नारी भी लगाए गए विरोध प्रदर्शन सुगह नौव बजे से शुरू हुआ जो जारी है इसकी जानकारी विभाग के पदारिकारी को दी गई लेकिन कोई पदारिकारी विरोध प्रदर्शन इस्थल पर नहीं पहुचा जिससे ग्रामीन आक्रोशित हैं मुखिया विजे कुमार सिंग ने बताया कि दो दिसंबर को गेरवा में नगरपरशत चत्रा के कच्रा लदा वहान एक बाइक चालक की चपेट में ले लिया था जिससे फरंदा गाउ निवासी आनंद कुमार पिता रामचंदर साओ गंभी रूप से खायल हो गया था उसे इलाज के लिए सदर अस्पताल लाया गया जहां प्रात्मी कुपचार के बाद रांची एम्स रेफर कर दिया वहां भी इस्थिती गंभीर होने के कारण लाइफ केर होस्पिटल रांची में भरती कराया गया जहां इलाज चल रहा है आनन्द जिंदगी वह मौत से जूज रहा है कटना की जानकारी नगरपरिशत के करेपालक पदारिकारी विनीता कुमारी को दी गई लेकिन कोई ध्यान नहीं दिया गया अब इलंब आनन्द के इलाज का संपूर्ण खर्च नहीं उठाया गया तो एनेच पत को जाम किया जाएगा कच्रा डंपिंग से संबंदित गाओं में हो रही समस्तिया का निदान करने वा पंचायत को टेक्स देने की भी मांगती मौके पर संतोष कुमार, राजिस साव, मुकेश साव, शंकर साव समेथ काफी संख्या में महिला वपुरुष गरामीन शामिल थे